हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम, बीसीए के एग्जाम के लिए और अदर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, Number Conversion. तो ये number conversion binary to octal में और Octal to Binary में दोनों तरह से हम सवाल देखेंगे। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर वन में Binary to Octal का मेथड दो तरीके से हम देखेंगे, दो तरीके से कैसे लगाएंगे। फर्स्ट तरीका क्या होगा और दूसरा का तरीका क्या होगा, और दूसरे क्वेश्चन में octal number to binary number में इसको कैसे हम चेंज करेंगे। ये हम तीन मेथड से देखेंगे कि इसको तीन मेथड से हम कैसे लगा सकते हैं, पहले मेथड से, दूसरे मेथड से और तीसरे मेथड से। आपको किसी ना किसी मेथड से समझ में आ जाएगा। हम तीन तरीके से समझाएंगे आपको, एकदम पूरा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ समझ में आएगा। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें और चैनल पर न तो चैनल को लाइक और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और Subscribe जरूर करें। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि बाइनरी नंबर का ये बेस क्या होता है और Octal नंबर का बेस क्या होता है। हम सबसे पहले हम उसको हम देखेंगे कि बेस ये क्या होता है। सबसे पहले हमको यही समझना जरूरी है, तो बाइनरी नंबर का बेस यहाँ पे दो है और इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं एक जीरो जीरो एक, और यहाँ पे इसका बेस आपको दर्शा रही है, बाइनरी नंबर की पहचान कराता है। और दूसरे नंबर पे है Octal नंबर का बेस आठ होता है, जिसका रेंज जीरो से सात के अंदर ही होता है, आठ से बाहर नहीं जाता है। यहाँ पे इसका आप देख लीजिए, यहाँ पे बेस इसका आठ है। आप बेस के आधार पर पहचान सकते हैं कि ये Octal नंबर है। इसका एग्जाम्पल देखिए आठ के अंदर ही है, सात दो पाँच। अब सबसे पहले हम देखेंगे कि Binary to Octal और Octal to Binary का Number Conversion क्या है। इतना आपने समरी समझ लिया। सबसे पहले हम इसको देखेंगे कि Binary to Octal के मेथड वन से कैसे इसको हम सवाल लगाएं। वीडियो लंबा ना होने के कारण हम जल्दी जल्दी आपको बता दे रहे हैं। मेथड वन, मेथड वन से हम क्या बताएंगे आपको, ये एक तरीका बताएंगे जो कि आपको समझना होगा। आप सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन को देखेंगे कि मेरा ये क्वेश्चन नंबर ये एक एक जीरो एक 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 और जीरो जीरो इसका बेस दो है, ये बाइनरी नंबर है। इसको हम Octal नंबर में हम कैसे चेंज करेंगे। सबसे पहले हम चार्ट के द्वारा आपको दिखाते हैं कि ये पहले आप तीन तीन पेयर में आप इसको बांट लीजिए, तीन तीन पेयर में। यहाँ पे आप इसको तीन तीन पेयर में बांट लेंगे। अब आप सोचते होंगे कि यहाँ पे ये दो ही अंक है, यहाँ तीसरा अंक है नहीं, तो ये क्या होगा, इसको हम बताएंगे, अभी आप देखते रहिए। आपने इसको तीन तीन पेयर में आप बांट लीजिए। यहाँ पे इसको पहले ऐसे लिख लीजिए जीरो जीरो एक, यहाँ पे इसका वाला ये लिख लिए, और फिर इसका लिख लीजिए एक एक जीरो, एक एक जीरो, इसका वाला ये हो गया। और इसको ये दो बचा एक और एक है, इसको आप यहाँ पे ऐसे उतार लीजिए। और फिर लास्ट में आप बाएं साइड में आप कितना हो भी जीरो बढ़ा लीजिए, यहाँ पे आपको एक जीरो घट रहा है तो एक जीरो बढ़ा सकते हैं, लेकिन बाएं साइड में हम बढ़ा सकते हैं, दाहिने साइड में नहीं बढ़ा सकते हैं। आपको ये नियम के अनुसार आपको बाइनरी नंबर में अगर आपको दो अंक मिला, तीसरा का अंक अगर नहीं मिला तो आपको बाएं साइड में जीरो एक अंक बढ़ा देना है, जीरो। तो ये तीन पेयर आपका कंप्लीट हो गया, तीन तीन पेयर। अब हम चार्ट के माध्यम से देखते हैं कि ये बाइनरी नंबर के चार्ट के माध्यम से, Number Conversion के माध्यम से आप चार्ट के माध्यम से देखेंगे। आपका यहाँ पे zero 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 एक, ये कहाँ पे आपको दिख रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे zero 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 one कहाँ आपको दिख रहा है, जीरो जीरो वन आपको ये चौथे नंबर पे दिख रहा है। तो आपको ये चौथे नंबर पे यहाँ पे आपको Octal दिख रहा है, ये बाइनरी नंबर था जीरो जीरो वन, आपको ये चौथे नंबर पे दिख रहा है, तो आप यहाँ चौथा नंबर पे यहाँ चार लिख सकते हैं, इसका ये चार हो गया। और ये अब आपको एक एक जीरो एक एक जीरो इस चार्ट में कहाँ पे दिख रहा है, एक एक जीरो आपको कहाँ पे दिख रहा है, एक एक जीरो आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे दिख रहा है। Octal का ये तीसरा नंबर है एक एक जीरो, आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको तीन उतार लीजिए, यहाँ पे आप इसका तीन उतार सकते हैं। और आप इसको देखिए एक एक जीरो, ये भी एक एक जीरो है, तो आपको यहाँ पे भी आपको तीसरा नंबर मिल रहा है, इसको आप तीन उतार लीजिए। फिर आपको यह इकट्ठा आपको लिखना है, यहाँ पे तीन तीन चार, यहाँ पे आप कलेक्ट करके इकट्ठा लिख सकते हैं। और ये Octal में चेंज हो रहा था, ये बाइनरी नंबर दिया था आपको, यह Octal में चेंज हो रहा है, तो Octal का बेस हम लिखेंगे, यहाँ पे Octal का बेस आप आठ लिख देंगे। ये मेरा आंसर हो गया। ये बहुत आसान तरीका है, आपको ये चार्ट याद कर लेना है, आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। ये चार्ट हम कोई नहीं बना है, ये चार्ट बुक में दिया था, ये सरकारी गवर्नमेंट की तरफ से ये चार्ट प्रोवाइड किया गया है, इसको आप देख सकते हैं। इसी तरह से हम दूसरे नंबर पे सवाल को हम देखेंगे। दूसरा नंबर मेरा सवाल क्या है, दूसरे नंबर को भी हम सवाल को हम इस बाइनरी नंबर को हम पेयर में बांट लेंगे, तीन तीन पेयर में, तीन तीन अंक के एक एक पेयर में, ये तीन अंक का एक पेयर हो गया, ये तीन अंक का एक पेयर हो गया, और ये एक लास्ट में बचा। अभी आप देखते रहिए, आपको ये एकदम चमत्कार दिखाएगा। आपको इसको अलग अलग लिख लेना है, एक जीरो जीरो, ये वाला ये हो गया, फिर एक एक जीरो यहाँ यहाँ पे ये हो गया, और फिर एक एक जीरो, फिर यहाँ पे ये हो गया। अब लास्ट में ये एक बचा, आपको क्या करना है, आपको ऐसे इसको एक उतार देना और फिर बाएं साइड में इसको तीन अंक का एक पेयर पूरा करना है। तो तीन अंक नहीं हो रहा है, एक ही अंक है यहाँ पे, जीरो और जीरो, ये तीन अंक हो गया, एक पेयर ये हो गया। आप देख सकते हैं ये तीन तीन अंक का एक एक पेयर बन गया। और आप सबसे पहले इसको देखेंगे कि इस टेबल में, इस टेबल में ये अंक कहाँ मिल रहा है। ये बाइनरी नंबर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बाइनरी नंबर है और आपको Octal निकालना, तो ये Octal इसके माध्यम से निकलेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक जीरो जीरो कहाँ पे है, एक जीरो जीरो पहले नंबर पे है, तो आप इसका एक उतार लेंगे। और फिर एक एक जीरो, एक एक जीरो इसमें कहाँ है, एक एक जीरो तीसरे नंबर पर आ रहा है, आप इसका तीसरा नंबर उतार लेंगे। और फिर एक एक जीरो आपको ये तीसरे नंबर पे दिखा रहा है, तीसरा नंबर पे ये तीसरा नंबर। और फिर जीरो सॉरी एक जीरो जीरो एक जीरो जीरो आपको ये पहला नंबर पे दिखा रहा है, तो यह पहले नंबर पे हो जाएगा। फिर आप इसको एक जगह कलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे इसको एक तीन तीन एक यहाँ पे एक जगह कलेक्ट करके ब्रैकेट में बंद कर देंगे। और इसका Octal नंबर क्या है, आठ है, Octal का बेस आठ है, यहाँ पे आठ लिख देंगे। यहाँ पे आपका ये आंसर हो गया। यहाँ पे आप इसको पुट कर सकते हैं एक तीन तीन एक, आपका ये आंसर हो गया। हम आपको दूसरे मेथड से भी बताएंगे, पहले हम पहले मेथड से हम देख सकते हैं, दूसरा मेथड भी आपको बहुत एकदम आसान लगेगा, एकदम आसान ट्रिक है वो। अगर आपको पहला और दूसरा क्वेश्चन अच्छे से नहीं समझ में आया पहले मेथड के अनुसार, तो पहले मेथड पे ही तीसरा ये प्रश्न है, आप इसको देखेंगे शायद आपको समझ में आ जाए। ये तीसरा प्रश्न आप देख सकते हैं, इसको आप, ये बहुत बड़ा प्रश्न है, इसको देखना बहुत ज़रूरी है। आप इसको तीन तीन अंक को एक एक पेयर में बांट लेंगे। ये दूसरा पेयर हो गया, ये तीसरा पेयर हो गया, ये चौथा पेयर हो गया, ये पांचवा पेयर है, पांच पेयर बन रहा है, इसमें एक कम है। तो हम सबसे पहले इसको यहाँ पे अलग अलग लिख लेते हैं, जीरो सॉरी एक जीरो एक, इसका ये हो गया, फिर एक एक जीरो इसका ये हो गया, फिर इसका एक एक और ये एक है, यहाँ पे एक इसको लिख लेंगे, और फिर इसका जीरो एक और ये जीरो, इसका ये हो गया। और फिर ये दो बज रहा है, इसमें तीन अंक मिलना चाहिए, तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं एक एक, और लास्ट में इधर बाएं साइड में आप जीरो बढ़ा सकते हैं, लेकिन दाहिने साइड में नहीं बढ़ा सकते हैं। तो ये आपका ये पेयर बन गया तीन तीन अंक का एक एक। आप इसको टेबल में देखेंगे कि ये कहाँ पे आपका ये मैच कर रहा है। तो आप सबसे पहले एक जीरो और एक को देखेंगे कहाँ मिल रहा है, तो एक जीरो एक, एक जीरो एक आप देख सकते हैं ये पाँचवें नंबर पे मिला है, आपको ये पाँचवें नंबर पे मिला है, यहाँ पे आप इसका पाँच लिख देंगे। और फिर एक एक जीरो का कहाँ मिला है, एक एक जीरो आपको ये तीसरे नंबर पे मिला है, तो आप इसका तीसरा यहाँ पे लिख देंगे। और फिर एक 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 कहाँ मिल रहा है, आप इसको एक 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 सातवें नंबर पे देख सकते हैं, ये सातवां नंबर का है एक एक एक। और फिर ये जीरो एक एक सॉरी जीरो एक जीरो कहाँ मिल रहा है, जीरो एक जीरो ये दूसरे नंबर पे मिल रहा है, आप इसको देख सकते हैं दूसरे नंबर पे। और फिर ये एक एक जीरो एक एक जीरो ये तीसरे नंबर पर मिला, आप इसको तीसरे नंबर पे। फिर आप इसको एक जगह कलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे तीन इसका यहाँ लिख लीजिए, दो सात तीन और ये पाँच। आप इसका Octal नंबर निकालना है तो आप इसका बेस आठ लिख देंगे, ये आपका आंसर हो जाएगा। आपका ये आंसर आपका ये हो गया, आप इसको देख सकते हैं। और ये चौथा नंबर जो प्रश्न है आप इसको देख सकते हैं, ये आपको होमवर्क के लिए, आप इसको होमवर्क में आप कमेंट करके बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा, आपको लिए ये होमवर्क है। फर्स्ट मेथड पे हम तीन प्रश्न बताए हैं, जो कि चौथा प्रश्न आपके होमवर्क के लिए था। अब ये हम सेकंड मेथड देखते हैं, सेकंड मेथड से हम कैसे लगा सकते हैं इसको, Binary to Octal में कैसे चेंज करेंगे सेकंड मेथड से। अब आप सेकंड मेथड के अनुसार आप देख सकते हैं, ये सेकंड मेथड से फ्रॉम बाय फार्मूला का ट्रिक है, फार्मूला का ट्रिक, ये फार्मूला हमारा है चार दो एक बराबर सात है, चार दो छः एक सात, ये आपका ये फार्मूला है। आप इसको देख सकते हैं पहले नंबर पे, आप इसको ट्रिक के माध्यम से ये सेकेंड मेथड के अनुसार दूसरा मेथड है ये, आप इसको देख सकते हैं। इसका क्वेश्चन एक एक जीरो एक और ये जीरो एक सॉरी जीरो, इसका बेस दो है, ये बाइनरी नंबर है, इसको हम Octal नंबर अभी चुटकियों में निकालेंगे, दो सेकंड में हम निकालेंगे। आप सबसे पहले पहले क्वेश्चन को देख लीजिए, आप दूसरे के क्वेश्चन को तो ऐसे ही यूं ही लगाएंगे चुटकियों में। आप सबसे पहले क्वेश्चन नंबर एक को आप समझ लीजिए, यहाँ पे आपको ये तीन तीन पेयर में आपको ये बना लेना है, एक पेयर ये होगा, एक पेयर ये, तीन तीन पेयर में आपको तीन तीन अंक का एक, तीन तीन अंक का एक एक पेयर आप निकाल ली हैं। और फिर आप इसको देखेंगे, यहाँ पे आप इस फार्मूला को पुट करेंगे, ये, ये वाला इसका ये हो गया, इसका इतना ये हो गया, ये पहले वाले पेयर का, और ये प-, दूसर के वाले पेयर का ये है। आप इसको देख सकते हैं आसानी से, आप देख सकते हैं इसको। फिर ये फार्मूला आप रखेंगे चार दो एक, यहाँ फार्मूला आप सीरियल वाइज से दाहिने तरफ से, दाहिने तरफ से एक रखेंगे, दो रखेंगे, चार रखेंगे, यहाँ पे आप इसको चार रखेंगे। और फिर ये दूसर के पेयर में आप फिर इसी तरह आपको एक दो चार ये फार्मूला रख दिए। और फिर आपको यहाँ पे एक दिमाग लगाना है कि ये चार और दो छः हो रहा है, आप इसको छः यहाँ लिख दीजिए और जो एक बच रहा है आप इसको काट दीजिए। अब हम इसको एक को इसको काटने के लिए क्यों बोल रहे हैं, हमारा Octal में ये कट जाएगा, जीरो नहीं रहेगा। जो जीरो आएगा हम इसको रिमूव कर देंगे, इसको इग्नोर कर देंगे। जहाँ पे एक एक रहेगा इसका हम फार्मूला के आधार पे इसको हम जोड़ लेंगे, चार और दो छः जोड़ लेंगे यहाँ पे, और फिर ये जीरो को इग्नोर कर दिए, यहाँ पे एक था, और फिर इस जीरो को इग्नोर कर दिए, यहाँ पे दो था, और ये एक है, इसको एक को हम ले लेंगे चार, ये चार फार्मूले पे आ रहा है चौथे नंबर पे, यहाँ पे इसको हम चार लिख लेंगे और फिर इसको एक जगह हम कलेक्ट कर लेंगे, छः और चार, ये मेरा Octal नंबर हो गया। Octal नंबर निकाला था, इसका बेस आठ है, आप इसका बेस आठ लिख सकते हैं। यहाँ पे मेरा आंसर हो गया, यहाँ पे चौंसठ आप लिख सकते हैं, ये देख सकते हैं। इसी तरह आपको दूसरा सवाल समझ में आएगा, पहला नहीं समझ में आया दूसरा आप उसको ध्यान से देखिए। आप इसी तरह से दूसरे सवाल को आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप तीन तीन अंक को एक एक पेयर में बदल लेंगे, एक पेयर ये हो गया, एक पेयर ये। अब यहाँ पे आपका एक बच रहा है, नो टेंशन, हम हैं। यहाँ पे आप इसको लिख लीजिए एक एक जीरो, फिर यहाँ पे इसको एक एक जीरो, फिर यहाँ पे इसको आप लिख सकते हैं एक। अब एक एक ही है, यहाँ पे जीरो आप बढ़ा सकते हैं बाएं साइड में, केवल दाहिने साइड में नहीं। तो ये मेरा हो गया। अब इस फार्मूले को आप पुट करेंगे, जो हम फार्मूला पहले नंबर में हम बताए थे पहले क्वेश्चन में, जो यहाँ पे मेरा है, आप इसको चार दो और एक फार्मूला ऐसे रख देंगे सीरियल वाइज से, एक दो चार, फिर एक दो चार, आप इसको लिख दिए, फिर एक दो चार। अब मेरा जीरो नंबर पे जितना ये आ रहा है उसको हम इग्नोर कर देंगे, सिर्फ एक वाले को हम लेंगे। जीरो पे ये आ रहा काट दीजिए खटाक से, जीरो पे ये आ रहा काट दीजिए खटाक से, जीरो पे ये आ रहा काट दीजिए खटाक से, फिर ये मेरा जीरो पे ये आ रहा काट दीजिए खटाक से, कट गया। आप इसको एक को लिख लेंगे एक, और फिर इसको एक को यहाँ पे ऐसे लिख लिए, और फिर इसको जोड़ना है, एक पेयर में जो रहेगा उसी को जोड़ेंगे, फिर दो और एक तीन हो गया। यहाँ पे आप इसको दो एक तीन लगा, आप इसको दो और एक को जोड़ लिए तीन हो गया। फिर यहाँ पे इसको काटे हैं आप इसको, फिर एक और एक को यहाँ पे है आप इसको जोड़ लें, और फिर इसका यहाँ पे इसका तीन लिख देंगे। फिर इसको एक जगह आप कलेक्ट करके आप इसका बेस आठ लिख देंगे। यहाँ पे एक तीन तीन, आप इसका बेस आठ लिख देंगे, ये मेरा आंसर हो गया। आप यहाँ पे एक तीन तीन यहाँ पे आप इसको लिख देंगे। इसी तरीके से हम तीसरे नंबर को भी देखेंगे। तीसरा नंबर में सवाल क्या है, दूसरे मेथड के ही आधार पे हम तीसरा नंबर देखेंगे।
तो ये मेरा रहा तीसरा नंबर, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा। आप इसको कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन को हल करके बताएंगे इसका आंसर क्या है। हम उस कमेंट को आपको जवाब दूंगा कि ये आंसर सही है गलत, हम आपको ज़रूर बताएंगे। आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब हम देखते हैं कि Octal to Binary, उसको भी हम देखेंगे तीन मेथड से। अब हम देखेंगे कि octal to binary, octal to binary ये मेरा दूसरा क्वेश्चन, ये पहला क्वेश्चन तो हम आपको पढ़ा दिए, ये मेरा रहा दूसरा क्वेश्चन। Octal to Binary में इसको चेंज करेंगे तीन मेथड से, इसको भी देखेंगे ट्रिक के साथ है। तो चलिए देखते हैं कि क्या है Octal to Binary, इसको कैसे, कैसे हल करेंगे। ये मेरा रहा Octal to Binary number, इसको हम चेंज करेंगे। इसका बेस आप देख लीजिए आठ होता है और बाइनरी नंबर का ये बेस दो होता है। इसका Octal नंबर हम चेंज करेंगे बाइनरी नंबर में। हम मेथड वन के पहले देखते हैं मेथड वन से कैसे लेगा, फिर मेथड दो देखेंगे, फिर मेथड थ्री देखेंगे। तीन तरीके से हम देखेंगे Octal to Binary को कैसे हम चेंज करेंगे। तो सबसे पहले हम नोट में इसको लिख दिए कि नोट में क्या है। सबसे पहले आप इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन के आधार पे हम देखेंगे कि नोट में क्या लिखा हुआ है। और पहले क्वेश्चन को समझने के बाद दूसरा का क्वेश्चन समझेंगे। अगर पहले क्वेश्चन को अच्छे समझ लेना तो दूसरा का क्वेश्चन को तो चुटकियों में हम समझ जाएंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन में हम देखते हैं कि ये क्या लिखा हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, ऐसे ही हम नहीं लिख के लाए हैं, आप इसको देख लीजिए। सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को six three five, six three five को से सिक्स थ्री तथा फाइव को अलग-अलग कर लेंगे इस बेस में, और फिर अलग-अलग करने के बाद उसको हम एलसीएम निकालेंगे, सिक्स का, थ्री का, फाइव का एलसीएम हम निकालेंगे। एलसीएम कैसे निकालना है हम आपको निकालना बता देते हैं। यहाँ पे हम डायरेक्ट एलसीएम निकाल के आप लोग को लाए हैं। सिक्स का एक एक जीरो, इसका बाइनरी नंबर हो गया। एलसीएम निकालने के बाद ये बाइनरी नंबर है, और फिर थ्री का बाइनरी नंबर जीरो एक एक, ये बाइनरी नंबर इसका ये हो गया एलसीएम निकालने के बाद। और फिर फाइव का एलसीएम निकालने के बाद इसका बाइनरी नंबर एक जीरो और एक। हम देख लेते हैं कि बाइनरी नंबर तो हम निकाल लिए, आप लोग कैसे निकालेंगे, एलसीएम के द्वारा निकालना है। छः का एलसीएम कर देंगे तो वो निकल जाएगा। तो चलिए हम निकाल के भी दिखा देते हैं कैसे निकलता है।
सबसे पहले हम छः का निकालेंगे, यहाँ पे ये छः है, छः का हम निकाल के हम दिखाएंगे एलसीएम कैसे इसका निकालते हैं। इसका बाइनरी नंबर है तो बाइनरी नंबर दो होता है बेस, तो बेस का ही हम यहाँ पे हम भाग देंगे तो ये तीन हो जाएगा, दो तिहाई छः। अब छः में मेरा कितना एलसीएम मतलब रिमाइंडर बचा जीरो, तो यहाँ पे हम जीरो उतार देंगे। फिर इसको हम तीन से काटना है तो दो से ही हम काटेंगे, तो हम दो यहाँ पे उतार लेंगे, दो से भाग देंगे तो दो एक करने दो, और ये तीन है तो यहाँ पे मेरा दो एक करने दो और एक तीन, तो यहाँ मेरा एक बच रहा है, यहाँ पे एक है और ये माइनस जीरो। अब हम इस बेस में ऐसे इसको लिख लेंगे, इस बेस में इसको ऐसे हम लिख लेंगे। यहाँ पे मेरा एक ये हो गया और जीरो और फिर ये जीरो, यहाँ मेरा ये यहाँ पे एक होगा क्योंकि ये दो एक करने दो एक बार में गया है और एक हासिल बच रहा है, तो यहाँ पे रिमाइंडर इसका ये यहाँ हो जाएगा, तो मेरा ये एक और एक जीरो, यहाँ पे मेरा ये हो गया, ये बाइनरी नंबर इसका ये निकल गया। देखिए हम यहाँ पे इसका हम लिखे हैं सिक्स का, और फिर इसी तरह हम थ्री का निकाल लेते हैं। थ्री का क्या होगा, दो से हम देंगे दो एक करने दो, रिमाइंडर एक। अब मेरा यहाँ पे ऐसे इसको हम लिख लेंगे, तो ऐसे किसको कैसे लिखेंगे, एक और एक। हम बाएं साइड में हम जीरो लगा सकते हैं, पहले ही बताए थे, एक जीरो लगा देंगे तो यह मेरा पे यहाँ पे देख लीजिए एक। फिर हम पाँच का निकालेंगे, पाँच के इसी तरह, तो पाँच का हम देख लीजिए दो से, तो दो दो ना चार, यहाँ रिमाइंडर एक, फिर दो करना दो, रिमाइंडर जीरो। फिर यहाँ पे देख लीजिए ऐसे इसको ऐसे और यहाँ पे ऐसे, देखिए यहाँ पे मेरा ये लिखा हुआ है एक जीरो एक, ठीक। अब हम देखेंगे कि इसको कैसे क्या करना है। रिमाइंडर निकल गया, एलसीएम निकल गया, सब कुछ निकल गया। यहाँ पे मेरा बाइनरी निकल गया, सिक्स का इतना बाइनरी, थ्री का इतना बाइनरी, फाइव का इतना बाइनरी, तीनों को इकट्ठा एक जगह पर लिखना है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आप इसको हम दिखा सकते हैं ऐसे, हम यहाँ पे लिखे हुए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक एक जीरो एक एक जीरो और फिर जीरो एक एक जीरो एक एक, यहाँ पे ये हो गया। फिर एक जीरो और एक, एक जीरो एक इकट्ठा लिख देना और इसका बेस दो लिख देना, आंसर ये मेरा हो गया, ये मेरा आंसर हो गया। इसी तरह हम दूसरा सवाल देखेंगे। दूसरा सवाल क्या है, यहाँ पे हम दूसरा सवाल आपको दिखाएंगे। दूसरा सवाल भी हम मेथड वन के तरीके से लगाएंगे। इसको सबसे पहले हम सिक्स को हम एलसीएम निकाल लेते हैं। सिक्स का एलसीएम क्या होगा, दो से हम इसका निकालेंगे, Binary निकालना है तो इसका दो हो जाएगा, दो तिहाई छः, रिमाइंडर जीरो, फिर दो एक करने दो, रिमाइंडर एक। इसका यहाँ पे ऐसे इस तरह लिख सकते हैं, एक एक और जीरो, एक एक और जीरो। फिर थ्री का निकालेंगे हम, थ्री का ये पहले जैसा हम लगाए थे ऐसे दूसरे भी सवाल है। फिर दो एक करने दो से हम निकालेंगे, दो एक करने दो, रिमाइंडर एक। इसको हम एक और एक और दो अंक है तो तीन अंक का हमको पेयर पूरा करना है तो यहाँ पे जीरो आप लगा सकते हैं। फिर हमको यहाँ पे पाँच का निकालना है। हम दूसरा प्रश्न देखते हैं मेथड वन के अनुसार Octal से Binary, इसको भी हम निकालेंगे। हम सबसे पहले इसको सात का एलसीएम निकाल लेते हैं। Binary निकालना तो एलसीएम तो निकालना ही पड़ेगा, दो से ही हम निकालेंगे क्योंकि Binary निकालना तो Binary का दो बेस होता है, दो ही निकालेंगे। हम इसको पहले दो से भाग देंगे तो दो तीन छः, तीन बार में, और फिर छः में से सात ये है तो एक यहाँ पे रिमाइंडर बच गया। फिर दो से इसको काटेंगे, दो एक करने दो, और रिमाइंडर यहाँ पे एक बच रहा है, एक यहाँ पे ही ऐसे हो जाएगा। फिर हम सबसे पहले इसको इस तरह बेस से लिखेंगे, फिर इस तरह एक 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 और फिर एक यहाँ पे इसका एक यह हो जाएगा। और फिर तीन का हम निकालेंगे, यहाँ पे तीन, दो से काटेंगे, दो एक करने दो, रिमाइंडर एक। हम इसको इस बेस से लिख सकते हैं एक एक, और इधर एक घट रहा है तो यहाँ पे जीरो हम लिख सकते हैं। ये भी मेरा पूरा हो गया। फिर हम पाँच का हम निकालेंगे एलसीएम, पाँच का दो से हम निकालेंगे, काटेंगे इसको, दो दूना चार, रिमाइंडर एक, फिर दो एक करने एक से है इसका कट जाएगा, रिमाइंडर जीरो। इसका हमारा Binary एक और जीरो और फिर ये एक, ये मेरा ये हो गया। हम एक जगह इसको इकट्ठा लिख देंगे। यहाँ पे इसका सबसे पहले एक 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 और फिर इसका जीरो एक एक और फिर इसका एक जीरो एक, यहाँ पे ये मेरा दो यहाँ पे बेस लिख देंगे, ये मेरा आंसर हो गया। यही मेरा मेथड वन पे Octal to Binary का Conversion था। अब हम देखेंगे मेथड टू के आधार पर ये कौन सा सवाल कैसे लगेगा। मेथड टू के बेस के हम इसको चार्ट के द्वारा समझेंगे। जो हम चार्ट के द्वारा Binary to Octal निकाले थे, वैसे इसमें भी Octal to Binary में भी मेरा ये चार्ट के द्वारा निकलेगा मेथड टू के आधार पर। इसको सबसे पहले हम सात देख लेते हैं, ये पाँच चार दो ये Octal नंबर है, इसका बेस आठ होता है और फिर ये इसको हमको Binary निकालना है। हम चार्ट के द्वारा आपको बोले थे आप चार्ट का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये रहा मेरा चार्ट, इसको आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसी के आधार पर हम मेथड टू का हम सवाल लगाएंगे। सबसे पहले आप इसको देख लीजिए, यहाँ पे सात का क्या है, यहाँ सात का आप लिखना है Binary नंबर।
सात का यहाँ पे आपका रहा ये बाइनरी नंबर, आपको ये लिखना है सात का बाइनरी नंबर एक एक एक। तो यहाँ पे इसका सात का आप लिख सकते हैं एक एक एक, और फिर ये पाँच का आप लिख सकते हैं, पाँच का क्या होगा, पाँच का ये देख सकते हैं यहाँ पे एक जीरो एक, ये बाइनरी नंबर है, यहाँ पे एक जीरो एक, ये पाँच का हो गया। फिर ऐसे चार का हम देख लेंगे, चार का क्या होगा, चार का आप देख सकते हैं एक जीरो जीरो, एक जीरो जीरो। फिर दो का आप देख सकते हैं, दो का क्या है यहाँ पे आप देख सकते हैं जीरो एक जीरो जीरो, सॉरी जीरो एक जीरो। अब आपको इकट्ठे एक जगह लिख लेना है, आपको एक एक एक, फिर ये एक जीरो एक, फिर ये एक जीरो जीरो, फिर ये जीरो एक जीरो, आपको इसका बेस लगा देना। ये मेरा आंसर हो गया, आप देख सकते हैं। ये दो सेकंड में आप इस तरह लगा सकते हैं। इसको आपको चार्ट को याद करना पड़ेगा सबसे पहले। इसी तरह आप दूसरा देख लीजिए, दूसरा का, दूसरा का मेरा होता है पाँच का, ये क्या होगा, पाँच का आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक जीरो एक, एक जीरो एक, तीन का जीरो एक एक, जीरो एक एक, फिर इसका एक का, एक का आप देख सकते हैं जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक, फिर दो का आप देख सकते हैं, दो का एक, सॉरी जीरो एक जीरो, जीरो एक जीरो। आप इसको यहाँ पे ब्रैकेट में बंद करके इसका लगा देंगे, ये मेरा आंसर हो गया। इसी तरह आप तीसरा सवाल का आप इसको लगाएंगे, इसका ये होमवर्क कराएगा, आप इसको कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा, मैं देखूंगा। Octal to binary निकालने के लिए मेरा तीसरा मेथड, थर्ड मेथड रहा। आप इसको तीसरे मेथड से, फार्मूले के मेथड से आप देख सकते हैं, जो कि हम पहले ही क्वेश्चन में बताते हैं Binary to Octal में। ये मेरा Octal to Binary निकला, इसको भी हम एक और दो ये चार, यही मेरा फार्मूला सेम रहेगा। आप इसको सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं सिक्स का, सिक्स को हम यहाँ पे ऐसे बांट लेंगे, एक और दो और चार, ये मेरा फार्मूला लिखा गया। इस फार्मूले के आधार पर हमको एक ऐसा अंक जोड़ना है जो ये छः आ जाए। छः आने के लिए हमको इसी फार्मूला से ऐसा जोड़ या घटाव कुछ भी करना हो ताकि छः आ जाए। तो छः कैसे आएगा, दो और एक तीन ही हो रहा है, ये चार और एक पाँच ही हो रहा है, छः कैसे लाएं ये आप सोचते होंगे। तो ये चार और दो ये छः आ रहा है, ये एकदम एग्जैक्ट है। चार और दो ये छः आ रहा है जोड़ने पर, तो जो जोड़ने पर चार और दो छः आ रहा है इसको हम यहाँ पे एक और एक लिख देंगे, और फिर जो नहीं आ रहा है उसको हम जीरो लिख के इसको इग्नोर कर देंगे। ठीक, ये रहा। अब इसको हमको ऐसा जोड़ना है कि ये चार आ जाए, तो ये दो और एक ये मेरा तीन हो रहा है, चार तो आ ही नहीं रहा, तो चार हम चार ही से लिखेंगे, ये मेरा चार ही से आएगा, तो यहाँ पे एक लिखेंगे। जिसको जिसको हम जोड़ेंगे इसको हम एक लिख देंगे और जिसका हमको कोई काम नहीं इसको हम इग्नोर कर देंगे, जीरो लिखेंगे। ठीक, अब हमको निकालना है। अब आप सोचते होंगे ये काटे क्यों है, ये काटने का मतलब ये काटा नहीं है, मेरा ये बाउंड्री लिखा गई लिखा गई जीरो में। तो ये हम सबसे पहले इस अंक को हम इकट्ठा लिख लेते हैं। यहाँ पे एक एक जीरो और एक जीरो जीरो, यहाँ पे मेरा इसका इसका यहाँ पे लिखा गया, ये मेरा आंसर हो गया। क्यों? क्योंकि ये चार को जोड़ने पर ये चार ही आ रहा था, तो यहाँ पे इसको हम एक ही लिखेंगे, बाकी जो काम को नहीं था वहाँ पे हम जीरो जीरो लिख देंगे ताकि हमारा ये बाइनरी नंबर में सही से पुट हो जाए। उसी तरह से हम यहाँ पे भी देख सकते हैं चार और दो छः हो रहा था, तो यहाँ पे इसको एक और एक लिख देंगे। जो मेरा ये एक काम में नहीं आ रहा था उसके नीचे हम जीरो लिख देंगे। काटे नहीं है लेकिन जीरो लिखना है, हम आपको समझाने के लिए काट दिए हैं। तो ये मेरा जीरो लिखा गया, यहाँ पे जीरो, ये मेरा आंसर हो गया। ये फार्मूले के आधार पे ये ट्रिक नंबर थ्री था, जो मेथड नंबर थ्री है मेरा। अब इसी तरह से हम दूसरा नंबर देख लेते हैं। दूसरा नंबर सवाल क्या है, दूसरे नंबर को भी हम इसी तरीके से देखेंगे। ये मेरा एक है, इसको सबसे पहले आप बांट लीजिए, तीन है और ये रहा चार, सॉरी तीन। अब इसको हम फार्मूला दे देंगे। फार्मूला जो कि मेरा था एक दो और चार, ये मेरा फार्मूला था। तो यहाँ एक दो और चार ये लिख देंगे यहाँ से। फिर इसको भी हम लिख देंगे, इसके नीचे भी एक दो और चार, फिर इसके नीचे भी एक दो और चार लिखा गया। अब उसके बाद आपको देखना कि जोड़ने पर कौन सा अंक आ रहा है। इसको जोड़ने पर अगर जो अंक आएगा उसके नीचे हम एक लिखेंगे, बाकी के नीचे हम जीरो लिखेंगे। तो इसके नीचे जोड़ने पे एक का मतलब एक ही हो रहा है, इसको जोड़ने पे एक ही आ रहा है तो इसके नीचे एक लिखेंगे। और फिर जोड़ने पे ये कुछ नहीं रहा, इसको हम इग्नोर कर देंगे, इसको नीचे हम जीरो लिख देंगे। ठीक, इतना समझ में आ गया। अब आपको देखना कि ये तीन इस फार्मूले के किस अंक से जोड़ने से आ रहा है, ये तीन, तो चार और एक पाँच हो जाएगा। फिर आप देखेंगे कि दो और एक तीन हो रहा है, ये जोड़ने पे आ रहा है तीन, तो आपको इसके नीचे एक और एक लिख देंगे। और ये किसी भी जोड़ने पर नहीं आ रहा है तो इसके नीचे हम जीरो लिख देंगे। ठीक, इसी तरह से हम इसको देख लेंगे, दो और एक तीन, दो और एक तीन इसको जोड़ने का आ रहा है तो आप इसके नीचे एक एक लिख देंगे और ये किसी काम का नहीं, इसके नीचे हम जीरो लिख देंगे, जीरो रुपया हम इसको देंगे, मतलब कहाँ रहा है। फिर ये मेरा एक जगह इकट्ठा हो जाएगा, एक जगह इकट्ठा करके आप इसको लिख लीजिएगा, ये मेरा बेस दो लिख दीजिए, ये मेरा आंसर हो गया। इसी तरीके से आप तीसरे क्वेश्चन को आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ये आपके लिए एच डब्ल्यू रहेगा, आप इसको बताएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को Like Share और Subscribe जरूर कीजिएगा दोस्तों। वीडियो एक नंबर हमको लग रहा है बना है, आपको एकदम हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। तो धन्यवाद, लाइक कीजिएगा।